हेलो एब्रीवान वल्कम टू दीसा लानिंग संटर गैज हम हमारे डे टू डे लाइफ में इस प्रकर सेंटेंस की यूज करते हैं जहां पर हम कहते हैं कि तुम्हारे अलाबा सब जानते हैं इस बात को राजु के अलाबा सब घर पहुंच गये हैं तौनू के अलाबा सब इस बात से से मत हैं तो इस पकर की सेंटेंस को हम इंग्लिस में कैसे बोलेंगे चलिए देखते हैं सबसे पहले हम इसका स्ट्रॉक्चर जान लेते हैं स्ट्रॉक्चर में आपके फास्ट आएगा सब्जेक्ट देन हेल्पिंग वर्फ अगर आपको नेगेटिव करना है तो नॉट आजाएगा देन वर्फ देन एक्सेट फर्फ अब्जेक्ट फर्म आप सब्जेक्ट सब्जेक्ट आपके अब्जेक्ट है आई तो आई का अब्जेक्ट फर्म आजाएगा मी यू का यू अंड ही का हीम see ka her and they ka them अगर आपको question करना है आपके sentence के structure हो जाएगी do, does, did सब से पहला आजाएगा and then subject, then for and then accept for object form of subject चलिए इसको example के साथ अच्छे से समझ लेते हैं तुम्हारे आलावा सब जानते हैं इस बात को everyone knows about this matter accept for you everyone knows about this matter accept for you कपिल के अलावा सब मेरी बात से सेमझ है everyone agree with my point accept for couple everyone agree with my point accept for couple सोहन के अलावा सबी बच्छे स्कोल गए हैं all the children have come to school accept for सोहन all the children have come to school except for सोहन राजू के अलावा सब घर बोंज गए हैं everyone has raised home except for राजू everyone has raised home except for राजू मेरा के अलावा सब इस काम से खुशें everyone is happy with this work except for मेरा everyone is happy with this work except for मेरा तनू के अलावा सब इस बात से से मत हैं अगर हम कोशीन पूस रहें तो हमारा सेंटेंज इस प्रकास से हम बोलेंगे does everyone agree with my point except for तनू does everyone agree with my point except for तनू